हेलो बच्चों, मैं doctor Navalde Bharti. Cultivation of orchids में आज के इस वीडियो में हम लोग ऑर्किड कल्टीवेशन को में और आगे बढ़ेंगे। इससे पहले हम लोगों ने चार लेक्चर डिस्कस कर लिए हैं। आज ये ऑर्किड्स पर हमारा पांचवा लेक्चर है, जिसमें हम लोग ऑर्किड्स के कल्टीवर्स के बारे में डिस्कस करेंगे और उन क्लाइमेटिक कंडीशन और सॉइल कंडीशन को डिस्कस करेंगे जो कि ऑर्किड कल्टीवेशन को प्रभावित करती हैं। मीन्स कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो क्लाइमेटिक फैक्टर्स और सॉइल फैक्टर्स हैं जो कि ऑर्किड कल्टीवेशन को इफेक्ट डालते हैं या उस या जो है उसको जो है निगेटिवली इम्पैक्ट उसमें डाल सकते हैं। तो उन सारी फैक्टर्स को हम लोग आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले कल्टीवर्स देखते हैं कि कौन कौन से पॉपुलर कल्टीवर्स हैं ऑर्किड्स के। तो सबसे पहले देखते हैं सिम्बीडियम जीनस से बिलोंग करने वाली जो ऑर्किड्स के पॉपुलर कल्टीवर्स हैं, जिसमें से पहला है बी एस बैसनेट। ये एक हाइब्रिड कल्टीवर है, सिम्बीडियम लोविएनम और सिम्बीडियम टाइग्रीनम का क्रॉस है। नेक्स्ट कल्टीवर है रेड ब्यूटी, उसके बाद है गोल्डन एल्फ। फिर ये जो लाइन से जितने भी सारे आपको ये कोडेड कल्टीवर्स दिख रहे हैं, ये सब एन आर सी सिक्किम से रिलीज्ड कल्टीवर्स हैं। N R C Sikkim, N R C orchids जो हमने आपको पिछले लेक्चर में बताया था, National Research Centre on Orchids Sikkim में जो कि लोकेटेड है, तो ये वहाँ से रिलीज्ड वैरायटी हैं, जैसे P B X zero five twenty nine oblique two twelve, three and four, red beauty और गोल्डन एल्फ का क्रॉस है। तो ये कोडेड जो जितनी भी वैरायटीज़ हैं ये सिम्बीडियम की हैं। जैसे दार्जिलिंग निम्फ, ये भी एक हाइब्रिड वैरायटी है स्लीपिंग निम्फ और सिम्बीडियम लोविएनम की। इसी तरह एन आर सी और डी सी और Cymbidium hybrid oblique one oblique six oblique twenty three, यहाँ से लेकर के नीचे तक जितनी भी ये जो है लाइंस हैं, ये अलग अलग जो है सिम्बीडियम ग्रुप के कल्टीवर्स हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं डेंड्रोबियम। डेंड्रोबियम जो ऑर्किड है जीनस, इससे इससे बिलोंग करने वाली जो पॉपुलर कल्टीवर्स हैं वो हैं V Nagar Nagaraju, white big Senum, Ayara pink, Sonia red big white, Sonia seventeen, Sonia twenty eight, Emma white, Sakura pink. Similarly Paphiopedilum, जिसको कि लेडी स्लीपर भी बोलते हैं, उस उसकी पॉपुलर वैरायटी है P L P W ten, P L P W nineteen, Sheetal one, Sheetal two. तो ये कुछ पॉपुलर कल्टीवर्स हैं ऑर्किड्स के डिफरेंट जीनस से, जिसको हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया है। उसके बाद नेक्स्ट चलते हैं कि कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो ऑर्किड की ग्रोथ और डेवलपमेंट को प्रभावित करते हैं। देखिए, ऑर्किड एक ऐसा प्लांट है जिसके लिए हम अन्य प्लांट के कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो इस जो ऑर्किड का जो प्लांट है ये इसका सक्सेसफुल कल्टीवेशन इसी बात पर निर्भर करता है कि हम कितना उसको नेचुरल इन्वायरमेंट प्रोवाइड कर पा रहे हैं। मीन्स ऑर्किड का अगर सक्सेसफुल कल्टीवेशन करना है तो सबसे बेहतर है कि उसको ऐसे हम ग्रो करें जैसे कि वो अपने नेचुरल इन्वायरमेंट में ग्रो होता है। मीन्स वाइल्ड इन्वायरमेंट में ऑर्किड जैसे ग्रो होता है तो उस वाइल्ड इन्वायरमेंट में जैसी क्लाइमेटिक कंडीशन है, whether it is very harsh और एडवर्स कंडीशन है, हम वैसी ही कंडीशन जब हम ऑर्किड को प्रोवाइड करेंगे तो हम जो है ऑर्किड को सक्सेसफुली उसको कल्टीवेट कर पाएंगे। तो इसलिए हमें ऑर्किड के नेचुरल जो क्लाइमेट में जो ऑर्किड पाए जाते हैं अलग अलग जगहों पर, हमको उन्हें बहुत अच्छे से समझना होगा कि अलग अलग तरह के जीनस के जो ऑर्किड्स हैं या अलग अलग स्पीशीज़ हैं वो जिस इन्वायरमेंट में पाई जाती हैं वहाँ की एग्रोक्लाइमेटिक या सॉइल कंडीशन कैसी है, किस तरह की क्लाइमेट में ऑर्किड फेवरेबली ग्लो ग्रो करता है या किस तरह की क्लाइमेटिक कंडीशन ऑर्किड ऑर्किड्स पर निगेटिव इम्पैक्ट डालती है। जब हम इन चीज़ों को उसके नेचुरल इन्वायरमेंट में समझ लेंगे तो हम फिर ऑर्किड को प्रोटेक्टेड कंडीशन में आ, उसी तरह का नेचुरल इन्वायरमेंट प्रोवाइड करके ग्रो कर सकते हैं। तो सबसे पहला फैक्टर है लाइट फैक्टर है, जिसको हम लोग को यहाँ डिस्कस करना है। तो इसमें लाइट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। लाइट, टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी, ये तीन फैक्टर हैं जिसमें से लाइट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है ऑर्किड कल्टीवेशन के लिए, क्योंकि कुछ ऑर्किड को शेड की रिक्वायरमेंट होती है, कुछ ऑर्किड को मॉडरेट लाइट की रिक्वायरमेंट होती है और कुछ ऑर्किड्स ऐसे होते हैं जिनको हाई लाइट की रिक्वायरमेंट होती है, है ना। तो किस ऑर्किड को शेडी लोकेशन में रखना है, वो भी कितने समय के लिए रखना है, किस ऑर्किड को मॉडरेट लाइट और किस ऑर्किड को जो है हम फुल लाइट कंडीशन में हम हमें प्लेस करना है, ये सारी चीज़ों की हमें नॉलेज होनी चाहिए। जब हम लाइट रिक्वायरमेंट को अच्छे से समझ लेते हैं ऑर्किड्स की अलग अलग स्पीशीज़ को लेकर के, और उस अकॉर्डिंग जब हम ऑर्किड्स को लाइट का एक्सपोजर देते हैं तो इसे लाइट गार्डनिंग भी कहा जाता है। ऑर्किड्स के संदर्भ में इसको लाइट गार्डनिंग भी कह, कहते हैं। जैसे ब्लू और ऑरेंज रेड रीजन की जो लाइट है, मतलब जो लाइट स्पेक्ट्रा है, उसमें से ब्लू और ऑरेंज रेड का जो पूरा रीजन है वो फोटोसिंथेसिस को प्रमोट करता है ऑर्किड्स में, ठीक है। और फार रेड वाला जो रीजन है वो फ्लावरिंग को प्रमोट करता है। उसके बाद नेक्स्ट है Based on this knowledge, extra amount of illumination is now being supplied to orchids either to supplement sunlight or to replace it entirely. इस इस तरह की नॉलेज, जैसे कि हम हमने अभी बात की कि ऑरेंज रेड या ब्लू या ऑरेंज रेड की जो रेंज है वो फोटोसिंथेसिस को प्रमोट करती है और फार रेड जो है फ्लावरिंग को। तो इस अकॉर्डिंग हम लाइट के एक्सपोजर को मैनिपुलेट कर सकते हैं। जब हम ऑर्किड्स को प्रोटेक्टेड कंडीशन में ग्रो करते हैं तो हम अपने अनुसार वेजिटेटिव ग्रोथ करना को इम्प्रूव करने के लिए हम एक पर्टिकुलर रेंज की लाइट प्रोवाइड कर सकते हैं। और अगर हमें फ्लावरिंग प्रमोट करनी है, नंबर ऑफ फ्लावर्स हमें ज़्यादा लेने हैं, है ना, तो उस तरह से हम लाइट को जो है मैनिपुलेट कर सकते हैं जिससे पौधे की ग्रोथ विगर हो और maximum number of flower production हो। Direct sunlight may cause plant to burn. जो अगर सनलाइट डायरेक्ट पड़ती है तो बहुत सारे ऑर्किड स्पीशीज़ हैं जो कि बर्न कर जाते हैं, उनकी लीफ जो है वो येलो हो जाती हैं, तो उनमें सनबर्न की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। और कुछ ऑर्किड्स ऐसे होते हैं जिसमें बहुत कम लाइट पड़ती है, मीन्स बहुत ज़्यादा शेडी लोकेशन होती है, सनलाइट की अवेलेबिलिटी ना के बराबर होती है, तो उनमें वेजिटेटिव ग्रोथ तो होती है पर फ्लावरिंग जो है वो पूरी तरह से जो है एब्सेंट आपको देखने को मिलेगी। तो डायरेक्ट सनलाइट जो है वो मीन्स एक्सेसिव जो इंटेंस डायरेक्ट सनलाइट है वो लीफ बर्न या सनबर्न की प्रॉब्लम क्रिएट करती है, और टू लिटिल अगर लाइट है तो वो जो है तो वो जो है फ्लावरिंग को जो है रिस्ट्रिक्ट करती है। तो जो आइडियल लोकेशन मानी गई है, एज अ जनरल मानी गई है, वो एक इनडायरेक्ट सनलाइट जहाँ पर पड़े ऐसी लोकेशन, जैसे कि कर्टेंस पर्दों के पीछे, है ना, या फिर विंडो शील्ड जो होती हैं उनके साइड में या किनारे पे, जहाँ से स्लाइट शेड जो है वो पौधे पर पड़ता रहे, है ना। पौधे के लिए किस तरह की जो है लाइट, मतलब लाइट एक्सेसिव है या नहीं है, ये पौधे पौधा खुद इंडिकेट करता है। जैसे कि पत्ती का कलर, जो लीफ कलर है ऑर्किड्स की, अगर एक मतलब गुड इंडिकेटर है कि पौधा कितनी लाइट रिसीव कर रहा है। अगर पौधा एक जो है नॉर्मल लाइट रिसीव कर रहा है तो उसकी ब्राइट ग्रीन और हेल्दी लीव्स होंगी, है ना। और अगर पौधा इनसफिशिएंट लाइट रिसीव कर रहा है, मतलब कम लाइट उसको मिल रही है, तो इसका मतलब उसकी पत्तियां बहुत ज़्यादा आपको डार्क ग्रीन देखने को मिलेंगी। और अगर पौधा बहुत ज़्यादा जो है लाइट रिसीव कर रहा है तो पत्तियों में सनबर्न की प्रॉब्लम होगी, उसका क्लोरोफिल डिग्रेड हो जाएगा और लीफ का कलर बदल कर के येलो ग्रीन या रेड लीफ हो जाएगी। तो इस तरह से जो लीफ का कलर है ये आ, किस तरह की लाइट से पौधा प्रभावित हो रहा है, ये उसको बहुत अच्छे से इंडिकेटर का काम करता है। तो लीफ के कलर से हम देख सकते हैं कि हमारी जो प्लांट की स्पीशीज़ है ऑर्किड की, वो आ, जो है किस तरह की उसकी लाइट की रिक्वायरमेंट है।
है ना। तो ब्राइट ग्रीन या हेल्दी लीव्स अगर हैं तो समझिए पौधे को सफिशिएंट लाइट मिल रही है। इनसफिशिएंट मतलब कम मात्रा में लाइट मिल रही है तो पौधे की पत्ती डार्क ग्रीन हो जाएगी और बहुत ज़्यादा है तो येलो ग्रीन या रेड कलर में कन्वर्ट हो जाएगी। अब देखिए उस अकॉर्डिंग जो है लाइट की अवेलेबिलिटी के बेस पे सिम्बीडियम के जीनस को डिवाइड किया गया है। जो लो लाइट और वार्म ग्रोइंग ऑर्किड्स हैं उनकी उनको हम नॉर्थ या ईस्ट लोकेशन पर रखेंगे। जिनको लो लाइट, वो ऑर्किड्स जीनस मतलब जीनस के ऑर्किड्स जिनकी लो लाइट की रिक्वायरमेंट है, मीन्स उनको बहुत ज़्यादा सनलाइट की अवेलेबिलिटी नहीं होनी चाहिए और वार्म लोकेशन होनी चाहिए, तो हम उनको नॉर्थ या ईस्ट डायरेक्शन में रखेंगे और और साउथ की साइड से हम उनको पूरी तरह से प्रोटेक्ट रखेंगे। प्लांट का साउथ और वेस्ट जो साइड है, डायरेक्शन है, उसको हम पूरी तरह से शेड में रखेंगे और नॉर्थ और ईस्ट का जो डायरेक्शन है वहाँ से प्रॉपर लाइट प्लांट पर पड़ने देंगे। तो इससे होता क्या है कि सिर्फ नॉर्थ और नॉर्थ और ईस्ट से जितने समय के लिए एक जो है लाइट का एक्सपोजर होगा वो शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए होगा, लो लाइट होगी और ऑर्किड जो है बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। तो जो लो लाइट और वार्म ग्रोइंग कंडीशन में ग्रो होने वाले ऑर्किड्स के जीनस हैं वो हैं पैफियोपेडिलम या लेडी स्लीपर भी जिसको बोलते हैं, इस जीनस के बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं पहले, साइप्रीपेडियम और फेलिनोप्सिस और जो है ऑन्सीडियम। तो ये जो जीनस हैं इन इस जीनस से बिलोंग करने वाली जो ऑर्किड स्पीशीज़ हैं उनको लो लाइट और वार्म ग्रोइंग कंडीशन चाहिए। उसके अपोजिट नेक्स्ट है कुछ ऑर्किड्स जीनस ऐसे हैं जिनको मॉडरेट से लेके हाई लाइट कंडीशन चाहिए और वार्म ग्रोइंग कंडीशन चाहिए। तो है ना, मतलब इनको लो लाइट की रिक्वायरमेंट नहीं होती, इनको मॉडरेट और हाई लाइट की ज़रूरत होती है, मतलब लंबे समय तक के लिए सनलाइट की अवेलेबिलिटी चाहिए। तो इसलिए इन इन ऑर्किड्स को हम लोग जो है वेस्ट और साउथ डायरेक्शन में हम रखते हैं, मतलब इन ऑर्किड्स पर हम वेस्ट और साउथ से जो है सनलाइट पड़ने देते हैं और नॉर्थ और ईस्ट साइड को हम पूरी तरह से प्रोटेक्ट रखते हैं, है ना। तो इनको वेस्ट और साउथ विंडो में रखा जाता है और मई से लेके सेप्ट मई से सितंबर तक के आ, महीने के बीच में जब लाइट लेवल जो है साउथ में बहुत ज़्यादा इंटेंस हो जाती है तो हमें थोड़ा सा पौधे को शेडी लोकेशन में रखना होता है, जिससे कि पौधे को में बर्निंग ना होने पाए, सन बर्न की प्रॉब्लम ना होने पाए। साथ ही साथ इन ऑर्किड्स में जो वाटरिंग हमें करनी है या इरिगेशन हमें करना है वो दो इरिगेशन के बीच में हमें लंबा समय जो है इंटरवल रखना है, या मतलब कि जब पूरे पौधा पूरी तरह से ड्राई अप हो जाए तब हमें उसका इरिगेशन करना है। मीन्स कॉन्टीन्यूस ह्यूमिडिटी सॉइल में मॉइस्चर नहीं बना रहना चाहिए। तो moderate to high light condition से बिलोंग करने वाले जो ऑर्किड्स जीनस हैं वो है कैटलिया, सिम्बीडियम, डेंड्रोबियम, वेंडा।
अब next factor next climatic factor है टेम्परेचर। टेम्परेचर क्या रोल प्ले करता है ऑर्किड्स की ग्रोथ और डेवलपमेंट में? तो टेम्परेचर भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ऑर्किड ग्रोथ और डेवलपमेंट में। एक जनरल टेम्परेचर रेंज में कोई भी ऑर्किड का जीनस है वो प्रॉपर ग्रो करता है, और अगर उस टेम्परेचर रेंज से अबव या बिलो टेम्परेचर होता है तो वो अल्टीमेटली फ्लावरिंग पर इफेक्ट डालता है। तो ऐसा जनरल देखा गया है कि ज़्यादातर ऑर्किड्स जो हैं वो sixteen to twenty degree twenty one degree centigrade day temperature और thirteen to sixteen degree centigrade night temperature में ग्रो करते हैं। इस बेस पर तीन बेसिक टेम्परेचर रेंजेस में ऑर्किड्स को जो है डिवाइड किया गया है, जिसमें से पहला है कूल सीजन स्पीशीज़। मतलब कूल सीजन स्पीशीज़ मीन्स उन ऑर्किड स्पीशीज़ को बोलते हैं जिनको समर्स में जिनको समर्स में डे डे टाइम में sixteen to twenty one degree centigrade की रिक्वायरमेंट होती है और ड्यूरिंग नाइट में थर्टीन डिग्री सेंटीग्रेड की रिक्वायरमेंट होती है। उसके बाद विंटर्स में डे कंडीशन में thirteen to sixteen degree centigrade की रिक्वायरमेंट होती है और नाइट में टेन डिग्री सेंटीग्रेड की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये समर और विंटर्स मतलब ईयर राउंड जो समर्स में और विंटर्स में जो डे नाइट टेम्परेचर की रेंज के अकॉर्डिंग ये जो क्लासिफिकेशन किया गया है ये कूल सीजन स्पीशीज़ का है। इसमें जो जीनस बिलोंग करते हैं वो है सिम्बीडियम, ओडोंटोग्लोसम, पैफियोपेडिलम्स और जाइगोपिटलम्स। तो ये जाइगोपेटलम्स, हाँ, ये जो स्पीशीज़ हैं ये कूल सीजन के सॉरी जीनस हैं, इनसे बिलोंग करने वाली कुछ स्पीशीज़ हैं, ये कूल सीजन के स्पीशीज़ हैं। उसके बाद नेक्स्ट है इंटरमीडिएट स्पीशीज़, मीन्स वो ऑर्किड जीनस जिनको समर्स में day temperature range eighteen to twenty four degree centigrade और नाइट की जो टेम्परेचर रेंज वो sixteen to eighteen degree, means थोड़ा सा रेज्ड टेम्परेचर है कूल के कंपैरिजन में। टेम्परेचर देखिए आप ध्यान से देखेंगे तो थोड़ा सा बढ़ा हुआ टेम्परेचर है। उसी तरह विंटर्स में भी दिन का जो तापमान है वो sixteen to twenty one degree centigrade होना चाहिए और नाइट का जो टेम्परेचर रेंज है वो thirteen to sixteen degree centigrade होना चाहिए। तो इस इंटरमीडिएट स्पीशीज़ जो ऑर्किड्स की हैं वो है कैटलिया, लैलियाज, ऑन्सीडियम्स और इस स्टेनोपीज। तो ये जीनस जो है ये इंटरमीडिएट जो है टेम्परेचर रेंज के हैं। उसके बाद नेक्स्ट है वार्म या hot species. Warm and hot species में समर टेम्परेचर है ड्यूरिंग डे में, डे टाइम में twenty one to twenty nine degree centigrade और एंड नाइट में eighteen to twenty one degree centigrade. इसी तरह विंटर्स में day temperature twenty one to twenty nine degree centigrade और night temperature eighteen to twenty one, means ये लगभग विंटर्स और समर्स में ऑन एन एवरेज इक्वल जो है टेम्परेचर रेंज की रिक्वायरमेंट रहती है। ये ज़्यादातर ट्रॉपिकल रीजन में आपको ये मिलेगा, क्योंकि ट्रॉपिकल रीजन में विंटर्स और समर्स के टेम्परेचर में बहुत ज़्यादा वेरिएशन नहीं होता। तो उससे जो जीनस बिलोंग करते हैं वो है पैफ फैलियोनॉप्सिस, पैफियोपेडिलम्स और एवरग्रीन डेंड्रोबियम स्पीशीज़। ये सब वार्म या हॉट स्पीशीज़ हैं जिनको इस रेंज की टेम्परेचर रिक्वायरमेंट होती है। उसके बाद नेक्स्ट है ह्यूमिडिटी। हमने लोगों ने देख लिया लाइट का क्या प्रभाव पड़ता है ऑर्किड्स पर, टेम्परेचर किस किस रेंज के लिए ऑर्किड्स को चाहिए, किस तरह के पर्टिकुलर टाइप के जीनस के लिए। अब नेक्स्ट आता है ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, क्योंकि ऑर्किड एक ह्यूमिड रीजन का ही प्लांट है, तो ह्यूमिडिटी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। ऐसा देखा गया है कि ह्यूमिडिटी बहुत इंपॉर्टेंट है प्रॉपर ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए, और ऑर्किड्स में अगर ह्यूमिडिटी आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं तो सिर्फ लाइट या टेम्परेचर से पौधे की ग्रोथ और डेवलपमेंट को कंट्रोल कर पाना मुश्किल है। स्पेशली एपिफिटिक टाइप की जो स्पीशीज़ हैं उनको, क्योंकि एपिफिटिक जो ऑर्किड्स हैं हम लोगों ने उनके बारे में पढ़ा था कि एपिफिटिक जो ऑर्किड्स हैं इनकी जड़ें क्योंकि जो है एयर में होती हैं, वेलामेन जिसको बोलते हैं, और वो एटमॉस्फेयर से मीन्स एयर में जो मॉइस्चर होता है उसको एब्जॉर्ब करती हैं और उसी से अपनी वाटर की रिक्वायरमेंट को पूरा करती हैं। तो अगर हमारा जो एयर है, जो एटमॉस्फेयर है, वहाँ पर ह्यूमिडिटी का लेवल कम होगा तो ऑर्किड की स्पीशीज़ जो है वो सफिशिएंट मॉइस्चर एब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगी और प्रॉपर उनका ग्रोथ और डेवलपमेंट नहीं होगा। तो इसलिए एपिफिटिक स्पीशीज़ को देखते हुए, ध्यान में रखते हुए ये देखा गया है कि अबाउट फिफ्टी परसेंट मॉइस्चर जो है इन्वायरमेंट में होना ही चाहिए ऑर्किड्स के ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए, है ना। Below fifty degree sorry below fifty percent moisture या ह्यूमिडिटी के जो है ऑर्किड जो है सर्वाइव नहीं कर पाता अगर फिफ्टी परसेंट से बिलो है ह्यूमिडिटी, क्योंकि ये सॉइल में ग्रो होने वाले प्लांट्स तो हैं नहीं, एपिफाइट एपिफिटिक प्लांट हैं, इनकी रूट जो है एयर में होती है और एयर से ये मॉइस्चर एब्जॉर्ब करते हैं। नेक्स्ट है टू मच जो ह्यूमिडिटी है वो भी अच्छा नहीं होता ऑर्किड के लिए। जैसे फिफ्टी परसेंट से अबव ह्यूमिडिटी या फिफ्टी परसेंट तक होनी चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा एक्सेसिव ह्यूमिडिटी से पौधा कभी कभी सकुलेंट ग्रोथ होने लगती है, मींस वाटर का एब्जॉर्प्शन बहुत ज़्यादा हो जाता है और जो है पैथोजन के अटैक के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। तो इसलिए ह्यूमिडिटी को कंट्रोल करना बहुत इसेंशियल है, है ना। तो जब हम प्रोटेक्टेड कंडीशन में ऑर्किड्स को ग्रो करते हैं तो हम जो है रिक्वायरमेंट के बेस पर, जब हम ह्यूमिडिटी कम होती है हमारे प्रोटेक्टेड स्ट्रक्चर में या ऑर्किडेरियम में, जहाँ पर हम ऑर्किड को जिस प्रोटेक्टेड स्ट्रक्चर में ग्रो करते हैं उसको ऑर्किडेरियम बोलते हैं, तो इसलिए आप कंफ्यूज मत होइएगा। तो ऑर्किडेरियम या प्रोटेक्टेड स्ट्रक्चर में हम जब हम देखते हैं ह्यूमिडिटी का लेवल कम हो रहा है तो हम इवेपोरेटिव वाटर वाटर कूलर्स का इस्तेमाल करते हैं, है ना, या स्प्रेइंग करते हैं बेंचेस को, वॉल्स को, फ्लोर को, है ना, पूरे ऑर्किड हाउस में, और मिस्टिंग फॉगिंग करते हैं नोजल नोजल से, जिससे कि पूरा ऑर्किडेरियम में या ऑर्किड हाउस में ह्यूमिडिटी मेंटेन रहे, है ना। और in stagnant air of a green house it is wise to reduce humidity at night. Means अगर प्रॉपर वेंटिलेशन नहीं है ग्रीन हाउस में या ऑर्किड हाउस में या ऑर्किडेरियम में, सारी बातें एक ही है, अगर हवा में वेंटिलेशन नहीं है, means air ventila means air circulate नहीं कर रही है, तो ह्यूमिडिटी का लेवल कम रखना चाहिए, और अगर प्रॉपर वेंटिलेशन बना हुआ है तो हमें ह्यूमिडिटी कॉन्टीन्यूसली मेंटेन रखनी चाहिए। In orchid house we should run oscillating fan continually, इसलिए वेंटिलेशन कॉन्टीन्यूसली बना रहे, इसलिए ऑक्सीलेटिंग फैंस जो है वो जो है रन रन किए जाते हैं लगातार। फैंस की मदद से जो है वेंटिलेशन क्रिएट किया जाता है। ड्यूरिंग वार्मर मंथ, जब मतलब जब टेम्परेचर ज़्यादा हो, यानी गर्मियों के टाइम पे, समर्स में इवेपोरेटिव जो कूलर्स होते हैं वो ऑर्किड हाउस के टेम्परेचर को थोड़ा सा कम कर देते हैं, अबाउट टेन डिग्री सेंटीग्रेड तक ले आते हैं, जिससे कि एयर का मूवमेंट ईजिली होता है और प्लांट की ग्रोथ और डेवलपमेंट बहुत अच्छे से होती है। तो ये तो एग्रोक्लाइमेटिक फैक्टर्स हैं, लाइट टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी, सॉरी क्लाइमेटिक फैक्टर्स हैं लाइट टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी, जो कि ऑर्किड की ग्रोथ और डेवलपमेंट को प्रभावित करते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट है हम लोग देखेंगे सॉइल फैक्टर्स। तो सॉइल फैक्टर्स को जानने से पहले हम लोग एक बात ये समझ लें कि ऑर्किड जो है वो सामान्य पौधे नहीं हैं जैसे कि अन्य पौधे जो जिनको कि हम लोग जन जनरली सॉइल में कल्टीवेशन करते हैं। ऑर्किड्स एक ऐसा प्लांट है जो कि ज़्यादातर इपीफिटिक है या लिथोफिटिक नेचर का है, है ना। बहुत कम ऑर्किड्स हैं जो टेरेस्ट्रियल हैं, जो सॉइल में ग्रो होते हैं। ज़्यादातर ऑर्किड जो है एपिफिटिक या लिथोफिटिक हैं, यानी किसी दूसरे पौधे पर, ट्री पर, है ना, या फिर रॉक्स पर, पत्थरों पर ग्रो करते हैं, और या फिर या फिर जो है माइक्रो है माइको माइको हेट्रोट्रॉप्स टाइप के हैं या सैप्रोफिटिक टाइप के, यानी डेड ऑर्गेनिक मैटर पर ग्रो करते हैं। तो उस अकॉर्डिंग देखा जाए तो हमारा जो ऑर्किडेरियम है या प्रोटेक्टेड कंडीशन है उसके अंदर जो हम Potting media इस्तेमाल करेंगे ऑर्किड की ग्रोथ को कल्टीवेट करने के लिए, वो नॉर्मल Potting media से डिफरेंट होगा। मीन्स नॉर्मल प्लांट्स के लिए हम लोग जो Potting मीडिया यूज़ करते हैं, है ना, जैसे कि एफ वाई एम है या कंपोस्ट वगैरह है, सॉइल है, ये सारी चीज़ें हम लोग यूज़ करते हैं। हम लोग ऐसा कोई Potting मीडिया नहीं यूज़ करते हैं, हम लोग डिफरेंट पॉटिंग मीडिया का यूज़ करते हैं। तो चलिए वन बाई वन देखते हैं कि कौन कौन से वो Potting मीडिया हैं जो कि ऑर्किड कल्टीवेशन के लिए इम्पॉर्टेंट हैं। फर्स्ट है ऑस्मुंडा।
ऑस्मुंडा एक्चुअली एक फर्न है, ये ब्रायो जो है हाँ ब्रायोफाइट से बिलोंग करता है। तो ये जो फर्न है ये this is the root fibre of royal fern Osmunda regalis, ठीक है। उसके बाद है it is hard, durable, sufficiently springy but rigid enough for good anchorage and contain very little mineral matter. Means ये जो ऑस्मुंडा फर्न है, रॉयल फर्न है, ये हार्ड है, ड्यूरेबल है, आ, मतलब लम, इसकी लाइफ स्पैन ज़्यादा है, मींस लंबे समय तक ये Potting media की तरह हम इसको यूज़ कर सकते हैं। सफिशिएंटली स्प्रिंजी होता है लेकिन काफ़ी रिजिड है, जिससे पौधा अच्छे से उस, आ, उस मीडियम को एनकरेज कर सकता है। पौधे की रूट बड़ी आसानी से जो है मीडियम को एनकरेज करके और पौधा सस्टेन करता है अपने, है ना, अप, जो है वो ग्रो कर सकता है वर्टिकली या हॉरिजेंटली। लेकिन इसमें मिनरल मैटर का कंटेंट बहुत कम होता है। इसका सबसे बड़ा जो डिसएडवांटेज है रॉयल फर्न का वो है इसका हाई प्राइस, ये बहुत ही महंगा आता है एंड गुड क्वालिटी का जो ऑस्मुंडा है वो इस समय अनअवेलेबल भी है। जो आप पहली इमेज आप देख रहे हैं ये है। तो ये जो फर्न है रॉयल फर्न ऑस्मुंडा रिगेलिस, इसको भी हम इसको हम लोग जो है Potting media के तौर पर यूज़ करते हैं। उसके अलावा जो दूसरे Potting media है जिसको हम लोग कल्टीवेशन के लिए यूज़ करते हैं वो है पॉलीपोडियम फाइबर। नेक्स्ट है polypodium fibre. This is the root fibre of common polypody fern. एक पॉलीपोडी फर्न है, स्पीशीज़ है जिसको बोलते हैं पॉलीपोडियम वुल्गैरी। इसकी जो ड्राइड रूट फाइबर्स है उसको हम Potting media की तरह इस्तेमाल करते हैं। ये काफ़ी सॉफ्टर होता है as compare to Osmunda fibre. Osmunda fern के कंपैरिजन में ये सॉफ्ट होता है, पर ये बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल नहीं होता। ड्यूरेबल मतलब लंबी ड्यूरेशन तक ये नहीं चलता, ना ही इसका एनकरेज बहुत अच्छा होता है, मीन्स पौधा अच्छे से अपनी पकड़ नहीं बना पाता और एरेशन भी इसका अच्छा नहीं होता। इसीलिए जो पॉलीपोडियम फाइबर है या पॉलीपोडियम जो Potting media है, जब हम इसको एज जो है मीडिया यूज़ करते हैं ऑर्किड कल्टीवेशन के लिए, तो हमें साथ में थोड़ी सी सॉइल इसमें ऐड करनी पड़ती है जिससे कि इसका न्यूट्रिएंट स्टेटस जो है वो अपग्रेड हो जाए, मिनरल न्यूट्रिशन मिनरल न्यूट्रिशन इसमें बढ़ जाए और पौधा ईजिली जो है न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब कर सके। नेक्स्ट Potting media है स्फैग्नम मॉस ग्रास, एक ब्रायोफाइट है। This bog moss is cheap, has excellent water retention property and is inert chemically. इस ग्रास के बारे में आप सभी लोग जानते हैं, स्फैग्नम मॉस ग्रास के बारे में। जनरली हम लोग इसको प्लांट प्रोपोगेशन में लेयरिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। इसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बहुत अच्छी होती है, सस्ता भी होता है और केमिकली इनर्ट होता है, है ना।
Chemically inert means non reactive होता है। तो इसको हम दूसरे मीडिया के साथ मिक्स करके भी या इंडिपेंडेंटली हम यूज़ कर सकते हैं for establishing establishment of seedlings and newly imported plant. जो ऑर्किड्स के अगर न्यूली इम्पोर्टेड प्लांट्स हैं उसको रखने के लिए, ऑर्किड्स की सीडलिंग को ग्रो करने के लिए। नेक्स्ट जो Potting media है वो है tree fern. Tree fern means जो tree, this is usually obtainable as the ground down trunk of the tree ferns. Means trees पर बहुत सारी फर्न्स की स्पीशीज़, जो ट्री की ट्रंक्स हैं या ब्रांचेज, उसमें बहुत सारी फर्न की स्पीशीज़ ग्रो कर जाती हैं। तो उन एपिफिटिक फर्न्स को हम लोग ट्री फर्न्स कहते हैं। तो उनका भी इस्तेमाल किया जाता है एज अ Potting media के तौर पे। वो भी हार्ड होती हैं और फेयरली ड्यूरेबल, लंबे समय तक चलती हैं, पर उन्हें मिनरल कंटेंट नहीं होता, साथ ही एक्सपेंसिव नहीं होती है ना। But the fibres are not always long and spongy enough to provide good anchorage. और इसके फाइबर भी बहुत ज़्यादा स्पंजी नहीं होते, ना ही बहुत ज़्यादा एनकरेज प्रोवाइड करते हैं। तो ये जो ट्री फर्न है, ऑस्मंडा है और पॉलीपोडियम है और स्फैग्नम है, इनको हम इंडिपेंडेंटली नहीं, लेकिन इनको हम दूसरे अदर जो है Potting media के साथ इनको मिक्स करके हम पॉटिंग मिक्सचर तैयार करके तब उसमें ऑर्किड का प्लांटेशन करते हैं। तो इनको हम किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, इन, इसके साथ में जो दूसरे मिक्सचर्स हम ऐड करते हैं वो है ब्रोकन ब्रिक्स, मतलब ईंट के टुकड़े टूटे हुए, प्यूमिक स्टोन्स है ना, ग्रेवल मतलब जो मोटी वाली बाल कंकड़ होते हैं जो बालों में मोरंग में जो मोटे कंकड़ निकलते हैं, या ब्रोकन कोक हो मतलब कोयला, और फर की बार को फर, चीड़ फर आप लोग जानते होंगे, पाइन वगैरह के देवदार चीड़ के जो पेड़ होते हैं, तो उन पेड़ों की छाल को बोलते हैं फर। तो फर जो एक ट्री है उसकी छाल यानी बार्क का इस्तेमाल करते हैं। देखिए ये इमेज में दिया हुआ है बार्क, है ना, तो उसका इस्तेमाल करते हैं, पीट का इस्तेमाल करते हैं, सिंथेटिक मटेरियल भी कभी कभी यूज़ कर लिया जाता है, है ना, हाइड्रोपोनिक ऑर्किड्स के लिए। तो परलाइट, वर्मिक्यूलाइट, कोकोनट हस्क, ये सारी चीज़ें इस तरह की जो है अनडिकम्पोज या पार्शियली डिकम्पोज जो ऑर्गेनिक मैटर है उसको हम यूज़ करके हम फर्न का कल्टीवेशन करते हैं। तो देखिए एकदम साफ आपको समझ में आ रहा होगा कि ये एक डिफरेंट टाइप का पॉटिंग मिक्सचर है जो अन्य दूसरे हम लोगों ने जितने भी कट फ्लावर पढ़े हैं उनमें इस तरह का पॉटिंग मिक्सचर आपने नहीं देखा होगा, है ना। इतना हार्ड एंड रफ जो पॉटिंग मटेरियल्स हैं उसका इस्तेमाल करके हम उसमें ऑर्किड्स को प्लांट करते हैं। क्यों? क्योंकि नेचुरल इन्वायरमेंट में ऑर्किड्स ऐसी ही जो है मीडिया पर ग्रो करता है, है ना। पत्थरों पर ग्रो करता है तो लिथोफिटिक कहते हैं, पेड़ों की बार्क पर ग्रो कर जाता है, पेड़ों पर ग्रो कर जाता है तो हम एपिफिटिक कहते हैं, ड्राई डेड ऑर्गेनिक मैटर पे ग्रो कर जाता है तो हम सैप्रोफिटिक। तो इसीलिए अलग अलग ऑर्किड्स जिस जो अलग अलग टाइप्स के ऑर्किड्स हैं, अलग अलग टाइप की हैबिटेट में जो ग्रो करते हैं, उस हैबिटेट के अकॉर्डिंग हम पॉटिंग मिक्सचर तैयार करते हैं, है ना। Generally medium should be porous, मतलब एरेशन होना चाहिए रूट्स के लिए ताकि रूट्स रेस्पायर कर सकें, ग्रो कर सकें। और जो मीडियम है कोशिश करना चाहिए पॉटिंग मीडिया इजीली अवेलेबल हो, सस्ता हो। अगर हम व्यवसायिक स्तर पे ऑर्किड्स की खेती करने जा रहे हैं तो हमारा जो पॉटिंग मीडिया है वो हमें मिल आसानी से मिलना मिलना भी चाहिए और सस्ता भी होना चाहिए। मिक्सचर ऑफ ब्रिक, चारकोल और peat moss which is degradable and holds moisture for a long time can be used, है ना। ब्रिक्स, चारकोल और पीट का मिक्सचर लंबे समय तक के लिए मॉइस्चर को होल्ड कर सकता है और इसको हम लोग पॉटिंग मीडिया के तौर पर यूज़ करते हैं। तो ये जो है एग्रोक्लाइमेटिक कंडीशन थी ऑर्किड्स के लिए, किस तरह की क्लाइमेट, कौन कौन से क्लाइमेटिक फैक्टर्स हैं जो कि ऑर्किड कल्टीवेशन को प्रभावित करते हैं और कौन कौन से पॉटिंग मीडिया है जो कि जनरली यूज़ किया जाता है ऑर्किड के प्रोपोगेशन के लिए। तो इस वीडियो में बस हम इतनी ही बात करेंगे। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ऑर्किड के प्रोपोगेशन को डिटेल में डिस्कस करेंगे। अगर इससे रिलेटेड किसी तरह का कोई डाउट है या क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Thank you.